अध्याय छः, श्लोक एक, भगवत गीता। श्री भगवानुवाच अनाश्रितः कर्म फलं कार्यं कर्म करोति यः स सन्न्यासी च योगी च न निरग्निर्न चाक्रियः। अनुवाद। श्री भगवान बोले, जो मनुष्य कर्म के फल को न चाहते हुए जो कर्तव्य कर्म करते हैं वही संन्यासी तथा योगी हैं तथा केवल अग्नि का त्याग करने वाले संन्यासी नहीं हैं तथा केवल क्रियाओं का त्याग करने वाले योगी नहीं हैं। व्याख्या। ज़्यादातर मनुष्य सोचते हैं कि जो भगवा वस्त्र पहनते हैं वही संन्यासी हैं तथा कईयों की धारणा यह है कि जो दीन दुनिया से दूर एकांत में रहते हैं वही योगी हैं, किंतु ये तो बाहरी स्थितियां हैं, इससे कोई भी संन्यासी या योगी होने का दावा नहीं कर सकता है। योगेश्वर श्री कृष्ण इस श्लोक में बाहरी नहीं बल्कि साधक की आंतरिक स्थितियों के बारे में बता रहे थे। मनुष्य कर्म केवल फल पाने की आशा से करते हैं, किंतु श्री कृष्ण जो कह रहे हैं वह इस स्थिति से बिल्कुल विपरीत है कि कर्म तो तुम करो परंतु इसके फल की आशा मत करो। जब मनुष्य के फल पाने की आशा समाप्त हो जाएगी तो संन्यास फलित हो जाएगा। जीवन में जो मनुष्य वासनाओं तथा इच्छाओं में बंधना चाहते हैं उनका जीवन उतना ही हाथ के बाहर हो जाता है तथा अंत में विषाद के अलावा उनके हाथ में कुछ नहीं आता है। किंतु जो मनुष्य वासनाओं तथा इच्छाओं में न बंध कल की आशा छोड़ देते हैं, वे आज में कर्म कर आज में जीते हैं तो उनका कर्म आज ही फल बन जाता है। जो वासनाओं तथा इच्छाओं में जीते हैं, दुख उनके चित्त में निवास करता है तथा वे सांसारिक जीवन भोगें अथवा वन में चले जाएं, उनके लिए कोई अंतर नहीं होगा, क्योंकि जो संसार छोड़कर भागते भी हैं वे वासनाओं तथा इच्छाओं को नहीं छोड़ पाते हैं जो उनके वास्तविक दुख का कारण है। ऐसे मनुष्य अर्जुन की तरह होते हैं जो अपनी किसी वासना या इच्छा को पूरा करने के लिए वन की ओर प्रस्थान करना चाहते हैं। अर्जुन अपनों का रक्तपान करना पड़ेगा, इस कारण भिक्षु बन वन में जाना चाहता है, किंतु श्री कृष्ण कह रहे थे कि संन्यासी तथा योगी वो होते हैं जो किसी इच्छा तथा वासना के लिए और इच्छाओं तथा वासनाओं को नहीं छोड़ते हैं, परंतु जो इच्छा तथा वासना ही छोड़ देते हैं। कर्मयोगी अपने कर्तव्य कर्म का निर्वाह करते हुए उसके फल की इच्छा त्याग देते हैं। ऐसे योगी अपना कर्म परमात्मा को समर्पित कर देते हैं, इस कारण वे कर्म के बंधन से मुक्त हो जाते हैं।